नमस्कार दोस्तों मुधूण टेक यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागते हैं दोस्तों फेस्बूक के एड्स ओन रेल्स पर फेस्बूक के रेल्स मॉनिटाइजिसन पर एक गज़ब का अपडेट किया गया है और ये अपडेट चितने भी यूजर्स फेस्बूक लाइब्रेरी से मुजिक का यूज़ करते हैं उन लोगों के लिए काफी हेलफूल होने वारा है यूजर्स का हमेशा से ही क्वेश्चन रहता है कि हमारा फेस्बूक रेल्स एड्स ओन रेल्स के तुरू मॉनिटाइज हो जाए तो क्या हम म्यूजिक फेस्बूक लाइब्रेरी से यूज़ कर सकते हैं या पिर नहीं तो यूज तो कर सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं होता है बट कभी कभार म्यूजिक लेने से हमें जिस भी रिल्स पर पर्टिकुलर रिल्स पर हम म्यूजिक यूज करते हैं तो वहाँ पर हमें notification मिल जाता है कि your video is enabled to be monetized यानि कि यह जो आप रिल अभी पोस्ट किये हो यह particular रिल्स आपका monetize नहीं होगा ads on रिल्स के तरूँ monetize नहीं होगा इस particular रिल्स पर आपकी कोई भी कमाई नहीं होगी तो इससे हमें देखने को मिल रहा था कि facebook library के अंदर कुछ-कुछ ऐसे music थे जो copyrighted है और इसलिए हमारा रिल्स कर दिया जाता था लेकिन अब facebook ने इसके उपर एक गजब का अपडेट कर दिया है एक बहतरीन अपडेट निकाला है जो कि आज आज आपके साथ इस वीडियो में share करने वाला हूँ अब आप किसी भी music का use करते हो कोई भी आपको ads on real पर कभी भी कोई भी copyright नहीं आएगा कोई भी demonetize का issue नहीं आएगा और your video is enabled to be monetized ऐसा भी problem देखने को नहीं मिलेगा तो क्या है update पूरा detail में बात करते है वीडियो को आखर तक देखो चैनल पर वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सोशियल मीडिया से रिलेटेड यासी है updated information इस चैनल पर आपको देखने को मिलती रहेगी दोस्तों आज ही कई सारे facebook यूजर्स को जो डेली रिल पोस्ट करते है और जिनका facebook ads on rails के थ्रू मॉनिटाइज है उन में से कुछ-कुछ यूजर्स को एक notification मिला है कि you have been selected to try a new feature for ads on rail यानि कि आप select किया गये हूँ try a new music feature for ads on rail ads on rails के लिए एक नया music feature लाया गया है इसमें जो है कुछ selected users को जो है select किया गया है उसका test करने के लिए अब जब इस notification पर क्लिक करते है तो ads on rail ओपन हो जाता है और टॉप पर हमें एक pop-up notification मिलता है बता जाता है try a new music feature for ads on rail अब नीचे क्या है कि you can now monetize your eligible rails with licensed music from facebook audio library अब आप facebook library से किसे भी music का यूज करते हो कोई भी music लेते हो कोई भी copyright नहीं आएगा कोई भी your video is enabled to be monetized ऐसा issue नहीं आएगा क्योंकि आप facebook ने इसको जो है fix कर दिया है जोतने भी copyrighted music थे उसको license के थूँ हम license मतलब license वाले कर दी है अब आप आसन इसे किसी भी रिल्स को किसी भी music को अपने रिल्स के अंदर बेजी जेक यूज कर सकते हो राइट नाओ पे क्लिक करते हैं तो यहां हमरा जो है mobile का camera ओपन हो जाता है तर नॉर्मली हम यहां इसा इसी डिखने को नहीं मिलेगा कई बार क्या होता है वीडियो वाइरल हो जाता है बट उस पर कोई भी कमाई नहीं होती दी क्योंकि वह पर्टिकुलर मॉनेटाइज नहीं होता था जो म्यूजिक लिए थे वह अब यह इसी फेस्बुक स्वाल कर रहा है कुछ कुछ उजर्स को फिचर टेस्टिंग के लिए दिया गया है कुछ टाइम में इसको फुल ले रॉल आउट कर दिया जाएगा फिर आप फेस्बुक लाइबरेरी से फेस्बुक आडियो लाइबरेरी से कोई music लेते हो तब आ आपको फेस्बुक आपको जो music आप यूज करेगे वो फेस्बुक का audio library से यूज करना है बहार से कही third party music लेकर आओगे तो monetization restricted हो जाएगा तो उससे आपको बच करेना है फेस्बुक लाइबरेरी से ही music का use करना है third party music लेकर नहीं आएना है वीडियो से ले लेटेड आपक आपको बहुत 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 बन्यवाद